सुनो, मुझे एक किलो जलेबी, एक किलो ढोकला और दो पैकट फापड़ा दे दो ठीक है, अभी देती हो फापड़ा, एक मिनट था यह लीजे, सुनिए मैडम, यह एक्स्ट्रा पैकट क्यो दिया मेरे पार्सल में, यह बहुत टेस्टी है, आप ट्राय करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा, मुझे नहीं चेहे तुम्हारा एक्स्ट्रा पैकट, तुम यह मत सोचो के तुम कुछ भी दे दोगी और म नहीं, यह हमारी तरफ से, कॉंप्लिमेंटरी है, इस बार आप खाएंगे, नेक्स टाइम आप जरूर खरीदेंगे, हमारी तरफ से लेके जाएए, अच्छा, कॉंप्लिमेंटरी है, फिर दे दो, यह लीजे, यह लो, पैसे, थैंक यू, अरे, यह लड़की तो बहुत बड़ेजी, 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 तो चॉप ठीक है लेकिन मुझे उनिर से भी बतला लेना है आप जरा शान्त रहिए कुछ दिनों के लिए अंडरगाउंड मुझे नजरों से दूर रहिए और इस तरह मुझे पुबलाईगे बिलेके समझे आप और जसे एक तरह टलिगा मैं पो बुला नोंगा आप ज़ाग अज तक मुझे लगता था कि इस राकेट का असली मुख्या मिस्टर कॉर्ण कुंदन है और चुकि आप इस घर के दामाद हैं आपके कहने पर मैंने कोई पुलिस कम्प्लेन नहीं की थी लेकिन आज मुझे पता लग रहा है कि इस राकेट का असली मुख्या हूं असली मास्टर माइंड तो आप हैं हमारे रिष्टे का लिहास करते हुए मैंने कोई हमारे पास आपके खिलाफ अरिस्ट वारेंट है आपको इसी वक्त हमारे साथ पुली स्टेशन चलना होगा लेकिन किया के इन्होंने किस जुर्म कर रहे हैं इनके उपर अपने पेशेंट्स के बॉड़ी आगंस को निकालना और फिर उनके स्मगलिंग का जुर्म है चलिए इ तहर किल लुड़ा है कामियाब हो रहा है अखिर कार वस ऑनिर दद को पुललिष ने गिरफतार करी लिया तर्टास करेट और इसका सारा कृट तुमेही जाता है ओनिर को पुलिस ने गिरफतार कर दिया है तो अब हमसेफ और आग्ड़तारी ऑर पीचिश मदद चीये तो प अरे वाप पुन्मी, लगता है मित्तल का कोई वीक पॉइंट तेरे हाथ लगने बालेगा अब तो तुझे घर जाकर ये क्या मामला है ये चान नहीं पड़ेगा